तराना में आज पूरे विश्व में विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा। कई सामाजिक और राजनीतिक कार्यक्रम किए जा रहे। भारत हमेशा से ही वैश्विक पटल पर पर्यावरण बचाने की कवायद में जुटा रहा। आज से नहीं, सदियों से हमारे महापुरुषों ने पर्यावरण बचाने के लिए तमाम आंदोलन किए, लोगों को जागरूक भी किया। आज जल, जंगल और जमीन सभी कुछ खत्म होता जा रहा है। नदियां सूखती जा रही हैं, किसान जोते भी कम होती जा रही है। ये प्रकृति का असंतुलन ही है, ना तो उतनी बारिश हो रही, ना ही पहले की तरह मौसम हो रहा, और या तो इतनी बारिश होती है कि बाढ़ आ जाती है, कहीं बारिश न होने की वजह से सूखा पड़ जाता है। वहीं नाना महाराज गुरु मंदिर गौशाला एवं नानावटी में तराना प्रेस क्लब एवं नाना समिति सदस्यों के संयुक्त तत्वाधान में फलदार वृक्ष जैसे आम, जामफल, जामुन आदि पेड़ों के पौधों का वृक्षारोपण किया गया। साथ सभी सदस्यों द्वारा पौधों की सुरक्षा एवं पौधे लगाने का संकल्प दिलाया गया। वहीं मंदिर समिति के सदस्य पर्यावरण प्रेमी सौरभ मित्तल नित्य प्रतिदिन नानावटी में नए नए पौधे लगाकर उनको समय समय पर पानी पिलाने की सेवा प्रदान करते हैं। समिति सदस्यों द्वारा उनके कार्य की सराहना की गई। उक्त कार्यक्रम में तराना प्रेस क्लब की ओर से प्रेस क्लब अध्यक्ष अर्पित बोडाना, उपाध्यक्ष शिवनारायण चांदना और कोषाध्यक्ष सतीश जायसवाल, महासचिव मनीष राठौर, नाना मंदिर समिति की ओर से पंडित पंकज दुबे, जितेंद्र भाटी, सदानंद दीक्षित, सौरभ मित्तल, नीरज चांदना, राजेश गुर्जर, खेल युवा समन्वयक शानू मकवाना, डाली राव भोजने सहित पूर्व जनपद सदस्य छगनलाल मालवीय बगोदा उपस्थित थे।
आ जाओ बोलो।
करो अबे।
पर्यावरण दिवस के अवसर पर नानावटी पर नाना महाराज गुरु मंदिर समिति की ओर से एवं तराना प्रेस क्लब की तरफ से वृक्षारोपण किया गया है और हम साथ ही ने हम सब लोगों ने शपथ ली है कि हम सभी एक एक वृक्ष को जीवन भर जब तक हमारे में प्राण है इसकी रक्षा करेंगे। और इस पर्यावरण दिवस के पर मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। हम पर्यावरण से लगाव रखें तो आने वाले समय में अच्छी वर्षा हो और देश प्रगति करे।
धन्यवाद।
अर्पित बोडाना की रिपोर्ट।